आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप ज़ीरोधा एप्लीकेशन से फंड विड्रॉल कैसे करेंगे। गाइस, आप भी जानना चाहते हो कि ज़ीरोधा एप्लीकेशन से आप फंड को अपने बैंक में ट्रांसफ़र कैसे करेंगे, पैसे को विड्रॉल कैसे करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन में ज़ीरोधा की एप्लीकेशन ओपन करनी होगी। तो ये जो ज़ीरोधा काइट है, मैं इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में ओपन करूँगा। उसके बाद जो भी आपका जो इस एप्लीकेशन का पासवर्ड है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। जैसे यहाँ पर पासवर्ड डालेंगे उसके बाद कुछ इस तरह से आपकी ज़ीरोधा की एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर सबसे पहले जो भी आपकी वॉच लिस्ट रहेगी वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पर फंड विड्रॉल करने के लिए यहाँ पर हमें अपनी प्रोफाइल पे जाना होगा। पहले जैसे ही प्रोफाइल के ऊपर हम क्लिक करेंगे, नीचे की साइड में ये जो प्रोफाइल वाला ऑप्शन रहता है ये आप देख सकते हैं, इसके ऊपर टैप करना होगा। एंड यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फंड्स, तो इस फंड्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप देखेंगे आपके वॉलेट में जितना भी फंड रहेगा वो सारा यहाँ पर शो हो जाएगा ऊपर की साइड में। अब यहाँ पर मेरे वॉलेट में फाइव हंड्रेड रुपीज़ पड़े और मुझे इसे विड्रॉल करना है, तो कैसे करूँगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे विड्रॉल वाला ऑप्शन शो हो रहा होगा, इसके ऊपर टैप करेंगे। अब यहाँ पर ये बता रहा है, देख सकते हो रेगुलर में twenty four to forty eight hours में यहाँ पर आपका जो पेमेंट है वो रिसीव हो जाएगा और इंस्टेंट में यहाँ पर मैक्सिमम वन लाख रुपीज़ बता रहा है और यहाँ पर इंस्टेंट का ऑप्शन है, ठीक है। अब यहाँ पर जितना भी अमाउंट आपको विड्रॉल करना है वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। तो जैसे फॉर एग्जांपल मुझे 500 विड्रॉल करना है तो मैं यहाँ पर 500 टाइप करूँगा और मैं यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। अब यहाँ पर आपकी जो बैंक की डिटेल रहेगी वो यहाँ पर शो हो जाएगी, आपका बैंक अकाउंट नंबर वगैरह सब कुछ आ जाएगा, जो भी आपका ज़ीरोधा के साथ लिंक रहेगा वो आ जाएगा। और उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है पेमेंट हमारा जो है विड्रॉल हो जाएगा। रिक्वेस्ट जो है विड्रॉल हो चुकी है, प्लेस हो चुकी है। अब गाइस क्या होगा कि थोड़ा सा हमें वेट करना है, एक दो दिन के अंदर ही हमारा जो पेमेंट है हमारे बैंक अकाउंट में आ जाएगा। फिलहाल यहाँ पर ये पेंडिंग बता रहा है, ठीक है। तो ये जो पेंडिंग है, रिक्वेस्ट कंप्लीट होते ही हमारा जो पेमेंट है हमारे बैंक अकाउंट में जो है रिसीव हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको कैंसिल करना है रिक्वेस्ट तो यहाँ से आप इसे कैंसिल भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ज़ीरोधा एप्लीकेशन से अपना फंड विड्रॉल कर सकते हैं।